देखिए इंग्लिश में एक शब्द है आपका physique, P H Y S I Q U E, physique. तो इस वीडियो में Physique को हिंदी में क्या बोलते हैं और इंग्लिश में क्या अर्थ और मतलब होता है दोनों में जानेंगे। एग्जाम्पल से sentences में यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं Physique का अर्थ और मतलब हिंदी इंग्लिश दोनों में। हिंदी में समझिए, Physique मतलब होता है शारीरिक गठन, शरीर, डील डॉल, धड़, जिस्म, आकार, कद काठी, कद, भौतिक शरीर, कद कामत, ढांचा, हयत को हम बोलते हैं Physique. इंग्लिश में Physique का मतलब होता है the size and shape of a person's body, मतलब बॉडी या build, form, figure, shape, flesh and bones, anatomy and E T C, मतलब और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सकते हैं, Synonyms हो सकते हैं Physique के। एग्जाम्पल से sentences में समझते हैं। जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे हम लोग कि there is no need to show off your physique on the beach. समुद्र तट पर अपना डील डोल या जिस्म दिखाने की, जिस्म को नुमाइश करने की कोई जरूरत नहीं है। दूसरा example, he has a very powerful muscular physique. उनके पास बहुत शक्तिशाली मांसल शरीर है। तो Physique का मतलब शरीर, जिस्म। ठीक है, तो आपने Physique शब्द को हिंदी और इंग्लिश में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.